या फिर अलग अलग हैं? तो इस पर हम आज विचार करेंगे कि ब्रह्म और जगत क्या एक हैं। आदि गुरु शंकराचार्य विवेक चूड़ामणि नामक इस ग्रंथ में, इस शास्त्र में जो बातें बता रहे हैं उसी पर आधारित यह चर्चा है कि ब्रह्म और जगत को एक बताया जा रहा है तो क्यों बताया जा रहा है। ब्रह्म और जगत को एक बताया जा रहा है तो क्यों बताया जा रहा है? तो यही आज का विषय है। और एक कैसे है, कैसे एक हो सकता है? ब्रह्म सत्यम जगन मिथ्या साफ कहा गया। अद्वैत सिद्धांत है कि ब्रह्म सत्यम जगत मिथ्या, के जगत तो मिथ्या है, तो फिर ब्रह्म और जगत एक कैसे हो सकते हैं, किस प्रकार से हो सकते हैं? और यदि एक कहा जा रहा है तो एक क्यों कहा जा रहा है? वास्तव में जगत की जो अनुभूति है वह मिथ्या है, ठीक है। जगत की जो अनुभूति है वह मिथ्या है, जगत तो ब्रह्म स्वरूप है। कुछ ऐसी बातें बताई जा रही हैं, तो किस ढंग से? क्योंकि ब्रह्म को ही मूल तत्व माना गया है और ब्रह्म से ही सब निर्मित है। जैसे घट और मृदा, मृदा मतलब मिट्टी, मिट्टी और घड़े में क्या अंतर? मिट्टी ने ही घड़ा का रूप धारण किया, तो मिट्टी और घड़े में क्या अंतर? इसीलिए घड़ा अगर ये समझे कि वो मिट्टी से अलग है तो ऐसा नहीं है, वह उसका तत्व तो मिट्टी ही है और सर्वदा उसका तत्व मिट्टी ही रहेगा। तो इसीलिए इसमें फर्क नहीं समझना चाहिए, इसमें भेद नहीं समझना चाहिए। ऐसे ही तर्कों के साथ और भी कई बातें आदि गुरु शंकराचार्य लिखते हैं। आइए हम चलते हैं सूत्रों पर। विवेक चूड़ामणि के सूत्र इस विषय में क्या कहते हैं कि ब्रह्म और जगत एक ही है। जैसे कि पूर्व में पहले हमने जो चर्चा सुनी कि शिष्य का ये प्रश्न था कि क्या आत्मा शून्य है, सर्वाभाव है, मतलब उसमें सर्व अभाव है, तो उसे शून्य मानना चाहिए। तो उन्होंने समझाया कि यद्यपि वह पंचकोशों से परे ही है परंतु सर्वव्यापी है, सब कुछ वही है, तो शायद शून्य कहना भी उसे उचित ना हो। तो ऐसी बात कही गई। आगे चलते हैं और ब्रह्म और जगत की एकता के बारे में जो यहाँ चर्चा मिलती है उसको समझने का प्रयास करते हैं। तो कहा जा रहा है सदिदम परमाद्वैतम स्वस्मादन्यस्य वस्तुनो अभावत न ह्यन्यदस्ति किंचित सम्यक परमार्थ तत्व बोधे ही। यह परमाद्वैत ही एक सत्य पदार्थ है। यह अद्वैत ही, यह ब्रह्म ही एक सत्य पदार्थ है, इसी को सत्य पदार्थ समझना चाहिए। तो यह परमाद्वैत ही मात्र एक सत्य पदार्थ है।
और कोई वस्तु है ही नहीं। मतलब कि इस अद्वैत को छोड़कर, इस ब्रह्म को छोड़कर दूसरी किसी वस्तु की सत्ता नहीं है, दूसरी कोई वस्तु है भी नहीं। जो है वह यह ब्रह्म ही है, दूसरी कोई वस्तु नहीं है। कुछ इस प्रकार से बात को समझाया जा रहा है। इस परमार्थ तत्व का पूर्ण बोध हो जाने पर और कुछ भी नहीं रहता। यह जो परमार्थ तत्व आत्मा है, यह जो परमार्थ तत्व ब्रह्म है, उसका बोध हो जाने पर यह स्पष्ट हो जाता है कि कुछ नहीं रहता, मात्र यह ब्रह्म ही है और कोई दूसरा तत्व नहीं है। फिर कह रहे हैं, यदिदं सकलम विश्वम नाना रूपम प्रतीतमज्ञानाद तत्सर्वं ब्रह्मैव प्रत्यस्ताशेष भावना दोषम। यह संपूर्ण विश्व जो अज्ञान से नाना प्रकार का प्रतीत हो रहा है, समस्त भावनाओं के दोष से रहित ब्रह्म ही है। यह जो संसार, यह जो संसार है, जगत है, यह संपूर्ण विश्व जो अज्ञान से, इंद्रियों के अज्ञान से, इंद्रिय अनुभूति को यहां अज्ञान माना गया है, ठीक है, अज्ञान से नाना प्रकार का प्रतीत हो रहा है। यह जो संसार नाना प्रकार का दिखाई दे रहा है, कुछ कैसा है कुछ कैसा है, समस्त भावनाओं के दोष से रहित, जो समस्त भावनाओं का दोष है, अर्थात जो भावातीत है, जो दोषों से रहित है, भाव दोष, इन भावनाओं को दोष माना गया है। हमारे मन में कभी कैसे भाव और कभी कैसे भाव उत्पन्न होते हैं, कभी किस प्रकार के भाव तो कभी किस प्रकार के भाव, तो कभी इस प्रकार के भाव तो कभी उस प्रकार के भाव। हम हमेशा किसी न किसी भावना के भीतर रहते हैं, यह भावना ही तो वृत्ति है। हम किसी वस्तु को देखते हैं, अच्छी हो बुरी हो, सात्विक हो राजसी हो तामसी हो, कैसी भी हो, उसमें हम भाव ग्रहण कर लेते हैं, तो हमेशा भावनाओं के वशीभूत रहते हैं। लेकिन जो ब्रह्म है वह भाव दोष से रहित है, इसीलिए वह भावातीत है। जो ब्रह्म है वो भाव दोष से रहित है, इसीलिए भावातीत है। ठीक, तो ये बात यहां पर समझाने की कोशिश की जा रही है। तो इसीलिए यह संपूर्ण विश्व जो अज्ञान से नाना प्रकार का प्रतीत हो रहा है, अर्थात यहां पर अज्ञान कहने का तात्पर्य इंद्रिय अनुभूतियों को अज्ञान कहा जा रहा है। तो इंद्रिय अनुभूतियों से जो नाना प्रकार का प्रतीत हो रहा है, समस्त भावनाओं के दोष से रहित ब्रह्म ही है। वास्तव में यह संपूर्ण संसार ब्रह्म ही है, लेकिन अज्ञान के कारण नाना प्रकार के सतरंगी दुनिया दिखाई दे रही है। मृत कार्य भूतो अपि मृदो न भिन्नः कुंभो अस्ति सर्वत्र तु मृतस्वरूपात् न कुंभ रूपम पृथगस्ति कुंभः कुतो मृषा कल्पित नाम मात्रः। अर्थात कल्पित नाम मात्रः, मिट्टी का कार्य होने पर भी घड़ा उससे पृथक नहीं होता।
मिट्टी का कार्य पूरा हो जाने पर घड़ा बन गया तो घड़ा उससे पृथक नहीं होता, क्योंकि सब ओर से मिट्टी का रूप होने के कारण मृतिका रूप, मृतिका रूप मतलब मिट्टी का रूप होने के कारण घड़े का रूप मृतिका के, मृतिका से पृथक नहीं होता। घड़ा कभी मिट्टी से अलग नहीं होता। अतः मिट्टी में मिथ्या ही कल्पित नाम मात्र घड़े की सत्ता है। वास्तव में जो घड़े की सत्ता है वह कल्पित सत्ता है, वह नाम मात्र की कल्पित सत्ता ही घड़े, घड़े की सत्ता है। ठीक है, वह नाम मात्र की कल्पित सत्ता ही घड़े की सत्ता है। इसको समझिए, वास्तव में वह घड़ा एक कल्पित विषय है, सत्य तो यह है कि वह भी मिट्टी है। कल्पित होकर वह घड़ा का रूप धारण कर लिया है। किसी कुम्हार की कल्पना है कि वो ऐसी आकृति देकर एक घड़ा बनाएगा और उसने बनाया, तो घड़ा जो है वह कल्पित विषय है और मिट्टी की सत्ता वहां पर सत्य है। तो इसी प्रकार से यह संपूर्ण जगत अज्ञान के कारण जैसा भी दिखता हो, वास्तव में यह ब्रह्म है। संपूर्ण जगत ब्रह्म रूप ही है। इसे वैश्वानर ब्रह्म के रूप में उपनिषद बताते हैं, मांडूक्य उपनिषद। आगे कहा जा रहा है, केनापि मृद भिन्नतया स्वरूपम घटस्य संदर्शयितुम न शक्यते, अतो घटः कल्पित एव मोहान मृदेव सत्यम परमार्थ भूतम। मिट्टी से अलग घड़े का रूप कोई भी नहीं दिखा सकता। क्या आप मिट्टी से अलग घड़े का रूप दिखा दोगे? नहीं दिखा पाओगे। वो मिट्टी से ही बना है, मिट्टी के ज-, अंदर जैसे गुण है तभी वो बन पाया है। मिट्टी से अलग घड़े का रूप कोई भी नहीं दिखा सकता, इसलिए घड़ा तो मोह से ही कल्पित है। वास्तव में सत्य तो तत्व स्वरूपा मृत्तिका ही है, तत्व स्वरूप मिट्टी ही सत्य है। घड़ा तो कल्पित है, तत्व स्वरूप मिट्टी ही सत्य है। सद्ब्रह्म कार्यम सकलम सदैव तन्मात्रमेतन्न ततो अन्यदस्ति अस्तीति यो वक्ति न तस्य मोहो विनिर्गतो निद्रितवत प्रजल्पः। अर्थात अर्थात सत्य ब्रह्म का कार्य यह सफल प्रपंच सत्य रूप ही है, क्योंकि यह संपूर्ण वही तो है, उससे भिन्न कोई सत्ता नहीं होती। उससे अलग, ब्रह्म से अलग किसी भी चीज की, किसी भी विषय की कोई दूसरी सत्ता नहीं है। जो कहता है कि उससे पृथक भी कुछ है, उसका मोह दूर नहीं हुआ। जो ये कहे कि ब्रह्म से अलग भी कोई सत्ताएं हैं, तो उसका मोह अभी दूर नहीं हुआ। उसका यह कथन सोए हुए पुरुष के प्रलाप के समान है। उसका जो कथन है सोए हुए पुरुष के प्रलाप के समान है, यह समझ लीजिए। तो वो सोया हुआ, मोह में पड़ा हुआ व्यक्ति है जो ये कह रहा है कि ब्रह्म के अलावा भी किसी की सत्ता है।
वह मूर्खता से पूर्ण निद्रा में, माया की निद्रा में सोया हुआ व्यक्ति है, जो कह रहा है कि ब्रह्म से अलग भी कोई सत्ता है, जैसे जीव की सत्ता, प्रकृति की सत्ता लोग बता देते हैं, तो उससे अलग कुछ भी नहीं है, सब ब्रह्म से ही है, ब्रह्म से ही सब कुछ है, इसलिए ब्रह्म भी जगत स्वरूप है, ब्रह्म भी और जगत और ब्रह्म की एकता को यहां प्रमाणित किया गया है। आगे कहते हैं, ब्रह्मैवेदम विश्वमित्येव वाणी श्रुति ब्रुते अथर्वनिष्ठा वरिष्ठा तस्मातेदत् ब्रह्म मात्रम ही विश्वम नाधिष्ठानाद भिन्नतारोपितस्य। यह संपूर्ण विश्व ब्रह्म ही है, ऐसा अति श्रेष्ठ अथर्व श्रुति कहती है। यह संपूर्ण विश्व ब्रह्म ही है, कौन कहती है? अथर्वनिष्ठा वरिष्ठा। इस पर पहले भी चर्चा हो चुकी है, पहले भी मैंने इस पर व्याख्यान दे चुका है, दे चुका हूं अथर्व श्रुति के प्रमाण के साथ। अथर्व श्रुति के ब्रह्म सूक्तों में इसकी चर्चा है, ब्रह्म ज्ञान के सूक्तों में, ब्रह्म जगत के सूक्तों में इसकी चर्चा मिलती है अथर्व श्रुति के अंदर, अथर्ववेद के अंदर। और पीछे लगभग कुछ महीने पहले, लगभग नहीं भी तो सात आठ महीने पहले, जहां तक मुझे स्मरण है, इस पर मैंने एक चर्चा की थी और अथर्ववेद से मंत्र खोलकर दिखाए थे, जिसमें लिखा हुआ है कि जड़ और चेतन ब्रह्म के ही रूप है, ब्रह्म के ही संतानें बताई गई, ब्रह्म के पुत्र बताए गए हैं जड़ और चेतन, जिनसे आगे सृष्टि बढ़ती है। वास्तव में ब्रह्म से ही सब कुछ है और ब्रह्म से ही सब कुछ आगे बढ़ा हुआ है। तो इस तरह की सत्ता का वर्णन है। तो यह संपूर्ण विश्व ब्रह्म ही है, ऐसा अति श्रेष्ठ अथर्व श्रुति कहती है। इसलिए यह विश्व ब्रह्म मात्र ही है, क्योंकि अधिष्ठान से आरोपित वस्तु की पृथक सत्ता हुआ हो ही नहीं सकती, हुआ ही नहीं करती, ठीक ना। अधिष्ठान से आरोपित वस्तु की सत्ता नहीं हो सकती। अगर आप जैसे घड़ा है तो घड़े की सत्ता नहीं है, सत्ता तो मिट्टी की है। मिट्टी ना होता तो घड़ा ना होता। तो मिट्टी ने ही कुम्हार के चाक पर मिट्टी को घुमाकर उसे घड़े की आकृति दी गई है, वह कल्पित है। घड़ा कल्पित विषय है, मिट्टी ही सत्य विषय है, मिट्टी ही वहां पर सत्य विषय है। इसी प्रकार यह संपूर्ण जगत वास्तव में ब्रह्म ही है, परंतु हम कल्पित वस्तुओं में ही उलझे हुए हैं, उसी में मोह लगाए बैठे हैं। कुछ इस प्रकार की चर्चा है। तो आगे कह रहे हैं कि सत्यम, सत्य वस्तु के, तो जो सत्य वस्तु है वास्तव में यहां पर मिट्टी ही है, मिट्टी को ही सत्य वस्तु, घड़ा सत्य वस्तु नहीं हो सकता। तो घड़ा मोह से ही कल्पित है।
घड़ा जो है वह मोह से ही कल्पित है। आगे कहा जा रहा है सत्यम यदि सत्यम यदि स्या जगदेत दात्मनो अनंतत्वा हानिर निगमा प्रमाणात असत्यवादित्वमपशीतु स्यानय तत्रयम साधु हितम महात्मनाम। अर्थात यदि यह जगत सत्यम यदि यदि यह जगत सत्य होता तो आत्मा की अनंतता में दोष आ जाता और श्रुति अप्रमाणिक हो जाता। और जो शास्त्र कहते हैं जहां पर कृष्ण की, भगवान कृष्ण की भी वाणी है कि ये तीनों ईश्वर भी फिर मिथ्यावादी सिद्ध हो जाते, इस प्रकार की बात कही जा रही है। इसलिए जगत को सत्य नहीं माना जा सकता, ब्रह्म को ही सत्य माना जा सकता है। ईश्वरो वस्तु तत्वज्ञो न चाहम तेष व्यवस्थिता न च मतस्थानी भूतानि तेवमेव वची कलृप्त। अर्थात परमार्थ तत्व के जानने वाले श्री कृष्ण भी, भगवान भी कुछ ऐसी बातें कहते हैं। क्या कहते हैं कि न तो मैं ही भूतों में स्थित हूं और ना ही वो मुझ में स्थित है, क्योंकि होने की आवश्यकता ही नहीं है। न च मतस्था न चाहम तेष्वस्थित न च मतस्थानी भूतानी। एक जगह पर भगवान ने कहा है कि हाँ मैं भूतों में स्थित आत्मा हूं, परंतु सत्य तो यह है कि ना मैं भूतों में स्थित हूं ना ये भूत मुझ में स्थित, क्योंकि इसकी आवश्यकता ही नहीं है, क्योंकि जो कुछ भी है वह सब ब्रह्म है। जगत में जो कुछ भी है वह सब ब्रह्म ही है, इसीलिए सब कुछ उसी का रूप है, उसी का विवर्त है, उसी का मैनिफेस्टेशन है। सब कुछ उसी ने अनेकों रूप धारण कर रखा है जो इंद्रियों के वशीभूत अज्ञानतावश दिखाई देते हैं। ठीक, इंद्रियों के वशीभूत अज्ञानतावश दिखाई देते हैं। यदि सत्यम भवेद विश्वम, यदि सत्वम भवेद विश्वम सुषुप्ता उपलभ्यताम यनोपलभ्यते किंचित तो अससत्व स्वप्न वनमृषा। यदि विश्व सत्य होता तो सुषुप्ति में भी उसकी प्रतीति होती। यदि विश्व सत्य होता तो सुषुप्ति अवस्था में भी प्रतीति होती, क्योंकि संसार की प्रतीति जागृत अवस्था में तो होती है, स्वप्नावस्था में भी होती है, परंतु सुषुप्ति में नहीं होती है। तो जगत यदि विश्व सत्य होता तो सुषुप्ति में भी उसकी प्रतीति होनी चाहिए थी, किंतु उस समय इसकी कुछ भी प्रतीति नहीं होती सुषुप्ति अवस्था में। इसलिए यह स्वप्न के समान असत और मिथ्या है। यह संपूर्ण संसार स्वप्न के समान असत और मिथ्या ही है। यह संपूर्ण संसार स्वप्न के समान असत और मिथ्या ही है। अतः पृथंगनास्ति जगत परमात्मनः पृथक प्रतीतितस्तु मृषा गुणादिवत आरोपितस्यास्ति किमर्थवता धिष्ठानमाभाति तथा भ्रमेण। इसलिए परमात्मा से पृथक जगत है ही नहीं।
उस परम तत्व से, उस ब्रह्म से पृथक जगत है ही नहीं। उसकी पृथक प्रतीति तो गुणी से गुण आदि के पृथक प्रतीति के समान हो, मिथ्या है। गुणी से गुण आदि के, जैसे कि कोई गुणी व्यक्ति है, आप उसको अलग देखो और उसके गुणों को अलग देखो, क्या दोनों को अलग अलग, गुणी से गुण को अलग करके देख सकते हैं? नहीं देख सकते हैं। वैसे ही जगत को, इस विश्व को ब्रह्म से अलग करके नहीं देख सकते, वह ब्रह्म ही है। बस अज्ञानतावश इंद्रियों के कारण जो अज्ञानता पैदा हो रही है, उससे सतरंगी दुनिया दिखाई दे रही है। क्योंकि मनुष्य के आंखों में सात रंग देखने की ही क्षमता है, उससे अधिक रंगों को देखने की क्षमता नहीं है। तो यहां पर यह समस्या है। तो वस्तु की वास्तविकता ही क्या, वह तो अधिष्ठान ही भ्रम से उस प्रकार भास रहा है। वस्तु की कोई वास्तविकता नहीं, वह तो अधिष्ठान के कारण, अधिष्ठित होने के कारण वैसा भास रहा है। भ्रांतस्य यदद भ्रमतः प्रतीतम ब्रह्मैव तदद्रजतम ही शुक्तिः इदंतया ब्रह्म सदैव रूप्यते त्वारोपितम ब्रह्मणि नाम मात्रम। अज्ञानी को अज्ञानवश जो कुछ भी प्रतीत हो रहा है वह सब ब्रह्म ही है। अज्ञानी को अज्ञानवश जो कुछ भी प्रतीत हो रहा है वह सब ब्रह्म ही है। जिस प्रकार भ्रम से प्रतीत हुई चांदी वस्तुतः सीपी ही है, जिस प्रकार भ्रम से प्रतीत हुई चांदी वस्तुतः सीपी ही है, ठीक ना, इसमें कोई संशय नहीं, चांदी की तरह दिखता है लेकिन चांदी है नहीं। तो इदम जगत, यह जो जगत है, रूप से सदा ब्रह्म ही कहा जाता है, ब्रह्म में ही आरोपित है और ब्रह्म से अलग नहीं है, ब्रह्म ही है। और उसका जो रूप है, आरोपित जगत तो नाम मात्र है, जगत तो बस नाम मात्र है, जैसे कि मिट्टी ही घड़ा बन गया है, घड़ा तो मिट्टी का ही एक रूप है। घड़ा क्या है? जो घड़ा है, जो घट है, वह मिट्टी का ही एक रूप है। जो घट है वह मिट्टी का ही रूप है, जो घड़ा है वह मिट्टी का ही एक रूप है। ठीक, ऐसे इस विषय को समझना चाहिए। जो घड़ा है, जो घट है, वह मिट्टी का ही एक रूप है। मिट्टी ने एक रूप धारण कर लिया जिसको आपने घड़ा नाम दे दिया और उसमें पानी रख दिया आपने, उसमें फिर आपने पानी रख दिया, तो घड़ा कुछ और नहीं है, घड़ा तो मिट्टी का ही एक फॉर्म है, मिट्टी का ही एक रूप है। वैसे ही यह जगत, संपूर्ण जगत ब्रह्म ही है। अज्ञानतावश ब्रह्म नहीं दिखाई दे रहा है, इंद्रियों के कारण ब्रह्म नहीं दिखाई दे रहा है, कुछ और दिखाई दे रहा है, कल्पित विषय दिखाई दे रहे हैं, भावनात्मक विषय दिखाई दे रहे हैं, कल्पित विषय दिखाई दे रहे हैं, ब्रह्म नहीं दिखाई दे रहा है। यह समस्या है। उस वैसे ही जैसे घड़ा मिट्टी ने ही एक रूप धारण कर लिया घड़े का, तो उसे आपने घड़ा कह दिया, उसे आपने मिट्टी नहीं कहा, बस इतना सा ही फर्क है।
ऐसे समझाने की कोशिश की है और ब्रह्म और जगत के बीच में एकता की स्थापना की गई है। तो ब्रह्म और जगत एक हैं, ऐसे बताने का प्रयास किया गया है। ठीक है, आइए चलते हैं आपके कमेंट, आपके टिप्पणियों पर। बबीता धीमान जी, बहुत बहुत अभिनंदन आपका। राजू पाल जी, बहुत अभिनंदन। जयंती भाई पटेल, जगत नारायण जी, हरिमोहन गुप्ता जी, गरुड़ पुराण में जो नरक नरकों का वर्णन किया गया है उनके प्रतीक समझे या उपमा समझे या फिर कल्पना है, कृपया समझाएं। वह वास्तविकता है लेकिन वह किसी आकाशीय स्थान पर कहीं पर नहीं है। ठीक है, क्योंकि कर्मों का फल तो भोगना पड़ता है। जब कर्मों का फल भोगेगा तो आदमी समझेगा। हाँ, जब हम कथाओं में उसे पढ़ते हैं तब वो कल्पित विषय है, हमारा अनुभव तो है नहीं, लेकिन कर्मों का फल तो जीव को भोगना ही पड़ता है। और नरक कुछ नहीं है, बुरे कर्मों का फल भोगना ही नरक है। ठीक, तो प्रतीक जब वो किताबों में लिखा है तो जिन शब्दों में लिखा है तब तो वो प्रतीक के रूप में है, लेकिन जब अनुभव हो जाएगा तब तो वास्तविकता हो जाएगी। और अनुभव का अनुमान जरूर हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि संसार में कर्म फलों का भोग जीव करते ही करते हैं, तो उसका अनुमान होना भी स्वाभाविक है। दिनेश महाराज जी, नचिकेता शरीर के साथ यमलोक कैसे गया? योगी तो था नहीं, क्या किसी ने उसे? हाँ, अपने पिता की कृपा से गया था, पिता ने भेजा था। स्मृति रस्तोगी, जलाराम रायका, हरिमोहन कथावाचक को संत या गुरु कह सकते हैं। अगर वो ऐसा ज्ञान देते हैं तो जो ज्ञान का स्रोत है वो गुरु है। ठीक है, अगर उनसे कोई श्रेष्ठ ज्ञान आपको हो रहा है तो आप गुरु कह सकते हैं। रूपलाल विश्वकर्मा जी, मिथिलेश सिंह, मात्र कथा कहानी सुनने तक सीमित हैं और आप कोई ज्ञान नहीं ले पा रहे हैं तो नहीं, अगर ज्ञान ले पा रहे हैं, ज्ञान का स्रोत बनते हैं तो कह सकते हैं। मिथिलेश सिंह, गौरव विक्रम सिंह जी, बहुत अभिनंदन। उषा श्रीवास्तव जी, विक्रम सिंह जी, टी आर राठिया, सविता नायक, विमला शाह, कार्तिक बेदी, रामनिवास मीना, कार्तिक बेदी। मंत्रों को कैसे जाप जपा जाए कि उनके देवी देवता की कृपा प्राप्त हो और साथ में हमारा और ऑरा स्ट्रांग हो, और क्या मंत्रों के द्वारा चक्रा भी बैलेंस कर सकते हैं? यदि हाँ तो कैसे? कल का विषय है, कल मंत्र शक्ति पर चर्चा होगी तो जरूर आप उसका लाभ उठाइए। भगवती यादव, रमेश पेशवानी, माधुरी कोले, जन ज्योति दत्ता, विंदेश्वरी मिश्रा जी, बलवंत सिंह गोहिल, राम प्रकाश, रचना जी, रियल फैक्ट्स, गणेश पवार, बहुत अभिनंदन। सुराम पत्याल जी, मुकेश प्रसाद जी, पिंटू वासवा, मुकेश प्रसाद, को एग्जिस्टेंस, अभिनंदन है आपका। गंभीर शाह, सरोज कृष्णानी, कन्हाई कुमार जी, अल्पा पटेल जी, बहुत बहुत अभिनंदन है। कार्तिक बेदी, सुषुप्ति में जगत का ध्यान नहीं होता तो गुरुजी परम आत्मा का भी तो ध्यान नहीं होता, उससे क्या फर्क पड़ता है? परम आत्मा का ध्यान नहीं होता, सुषुप्ति में जगत नहीं होता, जगत का ध्यान नहीं होता ये नहीं कहा गया, जगत ही नहीं होता। आपकी अनुभूति में, आपकी चेतना में जगत उस समय रहता ही नहीं है सुषुप्ति अवस्था में, और यहां तक कि समय का भी पता नहीं चलता। जितनी देर आप सुषुप्ति अवस्था में रहेंगे आपको काल का कोई अनुभव उसमें नहीं होगा। अगर मान लीजिए कि आप सो गए, लेट गए और सुषुप्ति में तुरंत चले गए तो तीन चार घंटे बीत जाएंगे और जब उठेंगे तो आपको लगेगा कि अभी तो लेटे थे और अभी उठ गए, लेकिन समय तो तीन चार घंटे का निकल चुका होगा। तो सुषुप्ति में जगत का ही भान नहीं होता। अर्जुन चौहान, राकेश मराठे, राकेश चंद्र शर्मा, राकेश चंद्र शर्मा, कृपया ज्ञानगंज के विषय में बताएं। कभी-कभी बात करते हुए ज्ञानगंज के विषय में बताएं हैं। Bajrang Sharma ji, Ratan Nath ji, spiritual awareness, Sharad Kumar Nyal, Aryan Kumar, क्या इष्ट की प्राप्ति परमानेंट होती है? Please tell me. इष्ट की प्राप्ति परमानेंट होने का क्या मतलब है? इष्ट की प्राप्ति का परमानेंट होने का क्या मतलब है? ठीक है, इस संसार में कुछ भी परमानेंट वैसे नहीं होता, जब तक मुक्ति ना हो जाए, मोक्ष ना हो जाए, कुछ भी परमानेंट नहीं है। ठीक। योगेश खैरनर जी, आप जब परमात्मा की बात की बात करते हैं तो वे मंदिर में चीज मांगने वाले लोगों के भगवानों से कैसे अलग हैं? मंदिर में जिनसे आप चीज मांगते हैं वो देवता हैं, वो परमात्मा नहीं है। ठीक है, और इस चैनल के पीछे के वीडियोस में जाइए, देवता परमात्मा में बहुत बड़ा अंतर बताया गया है। देवता अलग विषय है, परमात्मा अलग विषय है। परमात्मा तत्व रूप है, परमात्मा ब्रह्म है, परमात्मा आत्मा है। परमात्मा ब्रह्म में कोई भेद नहीं है। भगवान अलग है, देवता अलग है। जब आप मांगने जाते हैं मंदिरों में तो आप देवता से मांगते हैं, परमात्मा से नहीं मांगते। और परमात्मा से कुछ मांगा भी नहीं जाता, क्योंकि परमात्मा मोक्ष का कारक बनता है, मोक्ष में सहायक होता है, लक्ष्य बनता है, परंतु उस वो कुछ देता नहीं है, किसी की इच्छाएं पूर्ण नहीं करता, वो किसी के मांग नहीं पूर्ण करने के लिए वो बैठा हुआ। देवता करते हैं मांग, भगवान करते हैं, उनसे मांग सकते हैं। तो आपके प्रश्न के अनुसार भगवान और परमात्मा एक हैं, लेकिन मेरे उत्तर अनुसार भगवान और परमात्मा दो अलग विषय हैं। ठीक है, परमात्मा तत्व रूप में है, परमात्मा ब्रह्म स्वरूप है, भगवान तो देव रूप में है और वह छह भगों से संपन्न जो शक्ति है, जो हमारे ऋषि मुनि, इसे ऋषि मुनियों को भी भगवान माना गया है।
अगस्त मुनि हो गए, विश्वामित्र हो गए, इन सबको भी भगवान कहा गया है। आप पुराण पढ़ेंगे या शास्त्रों को, उपनिषदों को पढ़ेंगे तो कई ऋषियों के लिए भगवान शब्द का प्रयोग हुआ है। श्वेताश्वतर ऋषि के लिए, पिप्पलाद ऋषि के लिए भगवान शब्द का प्रयोग किया गया है। ऐसा नहीं कि सिर्फ राम और कृष्ण को भगवान कहा गया है। तो इसीलिए भगवान कहना, देवता कहना और परमात्मा कहने में जो फर्क है उसे समझना चाहिए। तो देवता मंदिरों में जाते हैं, देव रूप में जो पूजा पाठ करते हैं, आप जो मांगते हैं वो देवताओं से मांगते हैं, ठीक है। तो देवता और भगवान का यहाँ भेद है। मोक्ष DHYAN YOG से मिलता है या अष्टांग योग से मिलता है? अष्टांग योग DHYAN YOG एक ही विषय है। अष्टांग योग में आठ अंग की चर्चा है। जब DHYAN YOG होगा तो उसमें प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान, समाधि ऐसे चर्चा होगी। एक ही विषय है, वो अलग अलग विषय नहीं है। अलग अलग विषय समझना ही भ्रम है और भ्रमित अवस्था है, अगर अलग अलग कोई समझ के बैठ गया तो ठीक है। तो ये कई बार तो यही लगता है कि लोग भ्रमित रहना ही पसंद करते हैं, क्योंकि भ्रमित अवस्था में बुद्धि काम करती है, भ्रमित अवस्था में तर्क वितर्क होता है, ठीक है। तो इसीलिए इन योग सिर्फ एक है, ना कर्म योग अलग है, ना ज्ञान योग अलग है, ना भक्ति योग अलग है, अलग है ही नहीं। यह अलग अलग संदर्भ से इसको बताया गया है। हम कुछ ऐसा कर्म करें जिससे कि योग हो तो वह कर्म योग है। हम कुछ ऐसी भक्ति करें जिससे कि हमारा योग हो। हम कुछ ऐसा ज्ञान हासिल करें, हम कुछ ऐसा ज्ञान अर्जन करें जिससे कि हमें आत्मा का रहस्य प्रकट हो जाए और हमारा योग हो। जब ऐसा ज्ञान अर्जन अर्जन हो जिससे कि योग प्रारंभ हो जाए तो वो ज्ञान योग हो जाएगा, ठीक है। ऐसा हमने कर्म किया जिससे कि हम निष्काम भावना से हमने कर्म किया, कर्तव्य की पालना की, अपने लाभ हानि सुख दुख की चिंता हमने नहीं की और कर्म किया तो वो कर्म योग हो जाएगा। लक्ष्य तो योग करना है, लक्ष्य तो अनावरण है, लक्ष्य तो कर्म बंधन से मुक्ति करके अपने मूल स्वरूप को प्राप्त करना है, लक्ष्य तो चित्तवृत्ति का निरोध कर कर स्वरूप में अवस्था स्थित होना है, स्वरूप की उपलब्धि है, आत्मा को जानना, ये लक्ष्य है, ठीक है। तो कर्म योग होगा, ज्ञान होगा, योग तो एक ही विषय है, योग का लक्ष्य तो एक ही है। चलिए, तो इसी के साथ आज के विचारों को यहां विराम देते हैं। कल फिर कल फिर नौ बजे एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय, समसामयिक विषय पर, विवेक चूड़ामणि से हटकर समसामयिक विषय पर चर्चा करेंगे, मंत्र विज्ञान पर चर्चा करेंगे और उसको समझने का प्रयास करेंगे। तो कल नौ बजे इस मंत्र विज्ञान की चर्चा का जरूर जरूर आप लाभ उठाइए। तो बहुत बहुत आभार है आप सभी का, जुड़े रहें, बने रहें। और जो DHYAN YOG का COURSE करना चाहते हैं, 29 तारीख से DHYAN YOG का COURSE है, आप ज्वाइन करना चाहते हैं ज्वाइन कीजिए और उसका पूरा पूरा लाभ उठाइए। ठीक है, ठीक। तो यह सारी चीज़ें चर्चा में होती रहती हैं। वेद, पुराण, शास्त्र, उपनिषद, इनमें क्या अंतर है बताया जा चुका है। आप पीछे हमारे वीडियोस में जाएंगे तो उन वीडियोस में वेदों, पुराणों, स्मृति ग्रंथ, श्रुति ग्रंथ, इन सब की चर्चा है। ठीक है, भारतीय सनातन धर्म के जो शास्त्र हैं, शास्त्र परंपरा क्या है और शास्त्र क्या है, कैसे हैं, उन सब की चर्चा है। आप उसे देख सकते हैं उन वीडियोस को, नहीं तो आगे भविष्य में भी चर्चा चलती रहती है, आप जरूर उसका लाभ उठाइए। ठीक, तो इसी के साथ विराम देंगे अभी, और कल फिर 9 बजे मिलेंगे आप सभी से और चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। बहुत बहुत आभार आप सभी का।